Hello everyone, this is Sachin Rana here, welcome to my new video. इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं Electrophilic Aromatic Substitution, ठीक है। पहले बता देता हूँ, इसमें जो दो reaction है that is Friedel Craft alkylation एवं असाइलेशन, वो हम हेलो एल्केन्स एंड हेलोअरीन्स में करने वाले हैं, ठीक है। आज हमारा फोकस प्रॉपरली EAS के ऊपर रहेगा, जहाँ पे हम बहुत सारी चीज़ें इसके बारे में पढ़ेंगे भी, थ्योरी भी एंड साथ में questions भी, ठीक है। स्टार्ट करते हैं लेक्चर के साथ। अब ऑब्वियस सी बात है, मैंने आपको बताया है कि जब भी कोई नया reaction mechanism बनाया जाता है या नई थ्योरी हमारे पास किसी भी सब्जेक्ट के अंदर आती है, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ हुई होती है जिसके द्वारा वो थ्योरी बनानी पड़ी। तो यहाँ पे वो स्टोरी क्या है पहले वो समझते हैं लॉजिकली। तो हमने, मतलब जो साइंटिस्ट है उन लोगों ने एक नॉर्मल सा साइक्लोहेक्सीन लिया, फॉर एग्जाम्पल ये। अगर मैं साइक्लोहेक्सीन को रिएक्ट करवाता हूँ B R two C C L four के साथ, कौन सा इंटरमीडिएट बनता है? नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन, ठीक है। हेंस यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनता है, प्रोडक्ट बना रहा हूँ डायरेक्टली, वो जो प्रोडक्ट बनता है वो बन जाता है ये anti product, in this case anti addition के बाद बन के आ जाता है। वेरी सिंपल, राइट। लेकिन जब साइंटिस्ट ने इसी reaction को बेंजीन के साथ लिया, बेंजीन के साथ, और जब इसके साथ reaction करवाया B R two C C L four का, तो अगर मैं थियोरेटिकली बात करूं, थियोरेटिकली, तो थियोरेटिकली क्या एक्सपेक्ट करेंगे हम लोग, मतलब जो साइंटिस्ट लोग हैं वो एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि कुछ ऐसा हमारे पास, अ, साइक्लोहेक्साडाइन टाइप्स आना चाहिए था, ये आना चाहिए था। लेकिन जब उन्होंने reaction किया तो जो प्रोडक्ट बन के आया यहां से, वो हमारे पास बन के आ गया ब्रोमोबेंजीन। क्या बन गया मेरे भाई? ब्रोमोबेंजीन। तो इसका मतलब क्या है कि थ्योरेटिकली एंड एक्सपेरिमेंटली कोई ना कोई डिफरेंट चीज हो रही है। तो कौन सी चीज पहली बात सही मानी जाती है? ये गलत हो जाएगा because ये थ्योरेटिकली एक्सपेक्टेड है, ये एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्व किया गया तो ये सही है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि वहां से साइंटिस्ट को आइडिया लगा कि यहाँ पे तो भाई साहब एडिशन नहीं हो रहा है। जैसे यहाँ पे तो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन हो गया था जो हमने एलिफैटिक के अंदर कवर भी किया है, लेकिन यहाँ पे जब reaction हुआ बेंजीन के ऊपर या एरोमेटिक कंपाउंड के ऊपर, तब substitution हुआ। Substitution बोलने का अभिप्राय क्या है? जैसे कि आप देख सकते हैं जो हाइड्रोजन है वो एट द एंड ब्रोमीन से रिप्लेस हो गया है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? ठीक है। तो ये एक्चुअल स्टोरी है जिसके द्वारा हमारे पास इस नए reaction mechanism का बनाया गया। और ऐसा क्यों हो रहा है वो समझते हैं, because अभी आपको देख के समझ आ ही गया होगा क्यों हो रहा है। एरोमेटिसिटी।
एरोमेटिसिटी। अब कोई भी कंपाउंड अगर एरोमेटिक होता है तो वो भयंकर स्टेबल होता है, ठीक है। फ्रॉस्ट सर्कल के द्वारा आपको बताया भी था कि कैसे बीएमओज में हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, वरना आपको बाय डिफॉल्ट पता ही है कि अगर कोई भी चीज़ एरोमेटिक होती है तो वो भयंकर स्टेबल होती है, ठीक है। इसीलिए वहां पे हमारे पास कोई भी एडिशन रिएक्शंस फीजिबल नहीं होते हैं एंड सिर्फ substitution रिएक्शंस फीजिबल होते हैं। क्यों? Because वहां पे अपन लोगों को एरोमेटिसिटी मेंटेन रखनी है। जब एरोमेटिसिटी मेंटेन्ड हो पाएगी तभी वो reaction फीजिबली आगे बढ़ पाएगा, वरना जबरदस्ती कराने के लिए कुछ भी reaction हो सकता है, ठीक है। फीजिबल की बात करें तो substitution ही होगा, इसीलिए इसका नाम रखा गया Electrophilic Aromatic Substitution. आप बोलोगे इलेक्ट्रोफिलिक क्यों? ये तो समझ आ रहा है ना क्यों, because यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल क्या होगा, Br plus. Since एक बेंजीन जो है वो एक न्यूक्लियोफाइल है, इलेक्ट्रॉन रिच है ना, थ्री पाई बॉन्ड से भर भर के इलेक्ट्रॉन रिच है, वेयर एज जो यहाँ पे Br plus है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसलिए हमारे पास एक इलेक्ट्रोफाइल ने इनिशिएट किया है reaction, इसलिए ये बन के आ जाता है Electrophilic Aromatic. एरोमेटिक क्यों, वो तो दिख गया आपको, substitution क्यों, क्यों वो भी मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। लिख लीजिए भाई इसको पहले पॉज करके जल्दी से लिख लीजिए। अब ऑब्वियस सी बात है इसके हम mechanism की बात करने वाले हैं, तो हेडिंग डाल लीजिए mechanism, mechanism, ठीक है, हेडिंग डाल लीजिए mechanism. अब इसको समझते हैं। तो फॉर एग्जांपल हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने यहाँ पे एक बेंजीन लिया, इसी mechanism से सारी प्रॉपर्टीज भी डिराइव होंगी, तो बिल्कुल ध्यान से समझना है इसको। जैसे हमने बेंजीन लिया, पहली बात ये हमें फंडा समझ आना चाहिए कि सिंस यहाँ पे थ्री पाई बॉन्ड्स हैं, मतलब सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स है, इसीलिए ये इलेक्ट्रॉन रिच है। और इलेक्ट्रॉन रिच बोलने का मतलब क्या है, इस reaction में it will behave as a nucleophile, तो ये बिहेव करेगा एक न्यूक्लियोफाइल की तरह। ये हम लोगों को समझ आ गया है ढंग से, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। अब आगे चलते हैं। अब हमने एक इलेक्ट्रोफाइल को रिएक्ट करवाया, एक न्यूक्लियोफाइल को रिएक्ट करवाया एक इलेक्ट्रोफाइल के साथ, और जैसे हमने ये reaction किया तो क्या होगा वो समझते हैं। क्या होगा, जो हम पढ़ते आ रहे हैं जीओसी से, सॉरी हाइड्रोकार्बन से, कि बस इन दोनों के बीच में नॉर्मल सा reaction होता है, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वही होने वाला है। करवाइए तो क्या बन जाएगा, ध्यान से देखिए, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन ऑन एल्कीन्स आपने पढ़ा ही होगा, ये, ये बन जाएगा।
क्या ये प्लस चार्ज स्टेबल है या अनस्टेबल? ऑब्वियसली स्टेबल है, बिकॉज आपको दिखाई दे रहा है कि ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर में है। Once again S N A R याद करिए, एक रीजन होता है कि क्यों हम ये स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं, ठीक है। इतना लेट होने के बाद भी, इतना आगे आगे अभी हम जीओसी से, लेकिन फिर भी ये स्ट्रक्चर्स एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, ठीक है। तो ये तो हमें समझ आ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि रियल लाइफ में क्या एग्जिस्ट करेगा? रियल लाइफ में आपको समझ आ रहा होगा कि इसका हाइब्रिड एग्जिस्ट कर रहा होगा, और वो हाइब्रिड क्या होगा वो भी बना लेते हैं, ध्यान से देखिए। कुछ इस प्रकार से पाई बॉन्ड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहाँ कहाँ ट्रैवल कर रही है, इधर से इधर ट्रैवल कर रही है, एंड जो प्लस चार्ज है वो ट्रैवल कर रहा है इधर, इधर एवं इधर। तो ये इसका रेजोनेंस हाइब्रिड बनके आ जाएगा, एंड इसी को हम लोग थोड़ी देर में एक सिग्मा कॉम्प्लेक्स भी बोलने वाले हैं, ठीक है। लेकिन सिंपल लैंग्वेज में कार्बोकैटायन इज एन इंटरमीडिएट, लेकिन अच्छी लैंग्वेज में sigma complex is an intermediate. क्या सिग्मा कॉम्प्लेक्स, इसको लिखते हैं, पहले मुद्दे पे वापस आते हैं। ओके, ये बन गया हमारे पास एक कार्बोकैटायन। अब हो रहा है substitution, तो जो H है, देखना ध्यान से मेरे भाई, H है, H प्लस का काम क्या होता है, रिमूवल। तो यहां से हम लोगों ने H प्लस को रिमूव कर दिया, करवाइए, तो क्या बन के आ जाएगा फाइनल प्रोडक्ट, फाइनल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि H प्लस खुद ही रिमूव हो जाता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे आपको रिएजेंट्स देखेंगे तब और समझ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि क्यों एक इलेक्ट्रोफिलिक substitution reaction है। इनिशियली हमारे पास एक हाइड्रोजन था, फाइनली एक इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, जो E है, और ये क्या है, इलेक्ट्रोफाइल। ये प्रॉपरली लिख लो, प्रॉपरली लिख लो, इलेक्ट्रोफाइल मतलब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट। अब तो बिल्कुल ये क्या बोलूं मैं, अच्छी तरह आना चाहिए। अब ये समझ आ गया सभी को। अब इसका नाम भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली रेजोनेंस हाइब्रिड तो बोलने नहीं वाले हैं वो, ठीक है, वरना फील कहाँ रहेगा सब्जेक्ट का। तो इसको हम बोलते हैं एक नया नाम, दैट इज सिग्मा कॉम्प्लेक्स। तो यहाँ पे carbocation is not an intermediate, right, the intermediate is a sigma complex. अच्छा, इलेक्ट्रोफाइल के एग्जाम्पल्स क्या क्या होते हैं? वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम कर ही रहे हैं e1 e2 में, मतलब हर जगह, मतलब सिर्फ उन्हीं रिएक्शंस में नहीं। Example B R plus, D plus, H plus भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पे मतलब नहीं है बिकॉज <laughs> H प्लस ऐड किया तो वही निकल गया ना एंड में, लेकिन उसका मतलब बनेगा फ्यूचर में, इसलिए मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। बहुत सारे ये नहीं लिखवाएंगे H प्लस बिकॉज कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन होने वाला है, ठीक है। भयंकर रोल है फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से। Ethyl plus.
C H three plus. ये आपको समझ आ गया कि मैं क्या बोल रहा हूँ। अब ये इसके और एग्जाम्पल हम टाइम के साथ देखेंगे। तो लिख लीजिए भाई इस पेज को पॉज करके ढंग से, किसी को कोई भी डाउट हो तो आप ऑब्वियसली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब इसके बाद हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी। अच्छा, थ्योरी में बढ़ने से पहले ऑब्वियस सी बात है, हर बार की तरह आपसे क्वेश्चन, आपके हिसाब से कौन सा स्टेप आरडीएस होना चाहिए जो एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड है लेकिन थ्योरेटिकली समझने की अगर हम कोशिश करें तो ये स्टेप आरडीएस हो जाएगा। अब तो आँख बंद करके आपको निकालने आना चाहिए। थ्योरेटिकली सोच रहे हैं हम, थ्योरेटिकली बस हम जस्टिफिकेशन दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअली एक्सपेरिमेंटली ही डिटरमाइंड होता है। ठीक है, लिख लीजिए। अब इसके बाद हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी, हेडिंग डाल लीजिए theory, theory. Number one point add करिए। वंस अगेन किसी भी चीज़ की प्रॉपर्टीज हमें डिराइव करनी है तो कहाँ से आएँगी? उस डिब्बे से आएँगी, आरडीएस से आएँगी। लिखिए, ठीक है। The replacement of hydrogen, the replacement of hydrogen occurs, the replacement of hydrogen occurs during the reaction mechanism, hence it is a substitution reaction. जो ओरली बोला बस थ्योरेटिकली लिखा दिया। The replacement of hydrogen occurs during the reaction mechanism, hence it is a substitution reaction. ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन का आंसर करिए, आपसे ही पूछते हैं, आपके हिसाब से इसका ऑर्डर कितना होना चाहिए? अब मैं डिब्बा नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, वैसे आपको समझ, चलो बना ही देते हैं। मेरा क्वेश्चन ये है कि इस reaction का ऑर्डर कितना होना चाहिए? ऑर्डर टू समझ आ रहा है सभी को? क्यों होना चाहिए? वही वाली चीज, रिएक्टेंट से मतलब रहता है, वही है। तो जो रेट ऑफ द reaction हो जाएगा that is directly proportional to उस एरोमेटिक कंपाउंड के ऊपर, let me से मैं ए आर बोल रहा हूं, एंड उस इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर वन। तो hence it is a bimolecular reaction जिसका जो ऑर्डर बन के आ जाएगा that is equal to two. Unimolecular, bimolecular आप केमिकल काइनेटिक्स में पढ़ोगे अगर अभी तक नहीं पढ़ा है, ठीक है। ओके, थर्ड पॉइंट के ऊपर चलते हैं। लिखिए आर आर के एम थ्योरी से जो पॉइंट आता है, जो आपको याद भी होगा कि number of transition states is equal to number of intermediates plus one. तो यहाँ पे कितने इंटरमीडिएट्स बन रहे हैं? अगर आप सोच रहे हो तीन तो वो गलत है, because resonance structures तो हाइपोथेटिकल होते हैं। तो एक्चुअल इंटरमीडिएट तो यही है जो हमारे पास है सिग्मा कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो hence number of intermediates is equal to one, not three. तो intermediates is equal to one. तो यहां से जो नंबर ऑफ ट्रांजिशन स्टेट्स बन जाएंगी वो बन जाएंगी इंटरमीडिएट प्लस वन, तो वो बन के आ जाएंगी टू। ये कहां पे हेल्प करेगा? ग्राफ प्लॉटिंग में, ठीक है। अब आपको जज करने आ रहा है ना कि दो पीक्स बनने वाली हैं, देखो खुद से डिराइव कर रहे हो आप लोग अब। ओके, फोर्थ पॉइंट लिखिए। Fourth point.
The intermediate formed, the intermediate formed is a sigma complex. The intermediate formed is a sigma complex, sigma complex, जिसको हम प्रोफेशनल लैंग्वेज में एरेनियम कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं। आप बोलोगे एरेनियम कहाँ से आया? अरे भाई एरोमेटिक को क्या बोलते हैं, ठीक है, अराइल बोलते हैं ना। जैसे मैं बोलूँ कार्बोनियम, ईएम क्या होता है, मतलब प्लस चार्ज, तो बस वही है। तो एरहेनियम कॉम्प्लेक्स भी, और मैंने वो एरहेनियस थ्योरी वाला लिख दिया, आदत उसी की है। एरेनियम की स्पेलिंग सही कर लेना यार, बिकॉज मुझे वो एरेनियस वाली एग्जाम्पल, एरेनियस थ्योरी वाली की आदत है। ओके, एरेनियम, अराइल, अराइल में एक आर होता है तो ये बन के आ जाएगा। अच्छा आगे चलते हैं। हाँ अब एक interesting point, yes yes yes, ये मज़ेदार है, इसमें सोचना। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है, जो जितना अभी तक हमने किया उसके हिसाब से, जो एरोज है सब उसके, जो पूरा ये स्पेस के हिसाब से, क्या Electrophilic Aromatic Substitutions रिवर्सिबल होनी चाहिए या इरिवर्सिबल होनी चाहिए? वंस अगेन, क्या Electrophilic Aromatic Substitutions रिवर्सिबल होनी चाहिए, इरिवर्सिबल? जितना हमने देखा अभी तक उसके हिसाब से तो इरिवर्सिबल होगा। ये समझ आ रहा है ना क्यों? बिकॉज ये आप इधर से इधर जा ही नहीं सकते वापस, बिकॉज बीच में एक इरिवर्सिबल स्टेप है। पहली बात तो इतना समझ आना चाहिए। दूसरी बात जो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या यहाँ पे हाइड्रोजन का कोई फर्क पड़ेगा? मतलब मैं यहाँ पे अगर हाइड्रोजन ले लूं या ड्यूटेरियम ले लूं या ट्रिटियम ले लूं, कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। वही बात, घिसी पिटी बात कि आरडीएस के टाइम पे नहीं टूट रहा है तो फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं कि जो सी सिक्स एच सिक्स है उसका जो रेट हो जाएगा that is equal to C six D six, उसका जो रेट हो जाएगा that is equal to C six T six. ये क्या है? हाइड्रोजन का आइसोटोप्स Electrophilic Aromatic Substitution के टाइम पे। लेकिन अगर मैं बोल दूं कि हमारे पास जो, हमारे पास जो Electrophilic Aromatic Substitution ऑब्जर्व किया गया एक्सपेरिमेंट के टाइम पे वो रिवर्सिबल है। वंस अगेन, हमारे पास जो EAS ऑब्जर्व किया गया एक्सपेरिमेंट के टाइम पे वो रिवर्सिबल ऑब्जर्व किया गया। अच्छा, रिवर्सिबल बोलने का मतलब क्या होगा? क्या आप जज कर पा रहे हो कि रिवर्सिबिलिटी इस reaction में कैसे आएगी? रिवर्सिबिलिटी तभी आ पाएगी जब मैं इस स्टेप को भी रिवर्सिबल बना पाऊं, जब मैं इस स्टेप को भी रिवर्सिबल बना पाऊं। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा? बिकॉज अगर मैं इधर रिवर्सिबिलिटी लेके आ गया तो फिर मैं पूरे reaction में रिवर्सिबिलिटी लेके आ गया, बिकॉज अब ये ये बन सकता है, ये ये बन सकता है। जो पहले एक क्लॉज था कि नहीं बन पा रहा है।
आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो अब बताइए, अगर ये रिवर्सिबल हो जाता है, अब ऑब्वियसली पहली बात तो ये डाउट आएगा कि हम लोग कैसे सोचेंगे कि कोई Electrophilic Aromatic Substitution रिवर्सिबल है इरिवर्सिबल, वो सब टाइम के साथ लिखवाया जाएगा नोट्स में, ठीक है, चिंता मत करिए, अभी जितना पूछा जा रहा है उतना बताइए बस। तो किसका रेट ज्यादा हो जाएगा, तब आपको समझ आ रहा है इसका रेट ज्यादा हो जाएगा सी सिक्स एच सिक्स का, then C six D six, then C six T six. आप बोलोगे ऐसा क्यों, एक बार समझा दीजिए। बिकॉज जो पहले रोल नहीं था इन बॉन्ड्स का टूटने का, वो अब टूट रहे हैं, वो अब टूट रहे हैं इन इक्विलिब्रियम, इन आरडीएस। तो अब उसका मैटर करेगा ना, जल्दी टूटेगा धीरे टूटेगा, आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है, ठीक है। तो जब वो मैटर करेगा तब हमें जीओसी लगानी पड़ेगी कि सी एच बॉन्ड लंबा है एक्सेट्रा एक्सेट्रा। वो बोर्स मॉडल के द्वारा मैंने प्रूव किया जीओसी में। तो रिवर्सिबल के टाइम पे ये हो जाएगा, लेकिन इरिवर्सिबल के टाइम पे आपके पास कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? बहुत सिंपल है। अभी ये मत पूछना कि कौन से reaction रिवर्सिबल है कौन से इरिवर्सिबल है, वो टाइम के साथ सब बताया जाएगा जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे। लेकिन सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो मैक्सिमम इरिवर्सिबल ही रहते हैं। जो रिवर्सिबल रहते हैं ना वहां पे हमें लिखवाना पड़ता है स्पेसिफिकली कि it is a reversible reaction, ठीक है। वो हम टाइम के साथ देखते रहेंगे। तो लिख लिया सभी ने फाइव पॉइंट्स। अब चलते हैं सिक्स्थ पॉइंट के ऊपर, जहां पे हम लोग इसका ग्राफ देखेंगे। ये आपके पास क्लेडन का स्क्रीनशॉट है, क्लेडन जो बुक है उसका ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है। आपको क्या करना है अभी पॉज करके पहले तो ये ग्राफ बनाना है नोट्स के अंदर। ग्राफ को बनाइए नोट्स के अंदर, उसके बाद आप ये थ्योरी पढ़ सकते हो। वैसे मेरे हिसाब से कोई मतलब नहीं है बिकॉज मैंने आपको ऑलरेडी हैमंड्स पॉस्टुलेट पढ़ा के रखा है, ठीक है। देखो हाईटेक चीजें सब पढ़ा के रखी हैं। ओके, अब मुद्दे पे आते हैं। क्या आपको समझ आ रहा है कि हमारे पास दो ट्रांजिशन स्टेट्स क्यों बन रही हैं? अगर मैं आपको ग्राफ ना भी बना के दूं तो भी आप खुद से बना सकते थे ना इस ग्राफ को। ये तो सभी को समझ आ रहा है ना क्यों? बिकॉज एक इंटरमीडिएट दो ट्रांजिशन स्टेट का जो ग्राफ होगा वो यही तो होगा। देखो कितना सिंपल कर दिया चीजें मैंने आपके लिए। तो ये इंटरमीडिएट है, ये दो ट्रांजिशन स्टेट्स हैं। अब हम कैसे प्लॉट करेंगे कि कौन सी ट्रांजिशन स्टेट ऊपर होनी चाहिए नीचे होनी चाहिए? ऑब्वियस सी बात है दूसरी ट्रांजिशन स्टेट नीचे होनी चाहिए एनर्जी में, तभी reaction फीजिबल होगा। जैसे मैंने आपको समझाया भी था बॉल का एग्जाम्पल लेके, एक बॉल इस पहाड़ी से रोल कर रही है, ठीक है, लुढ़क रही है, तो वो सेकंड पहाड़ी को तभी ओवरकम कर पाएगी जब उसकी पीक पहली वाली पहाड़ी से नीचे होगी, अज्यूमिंग फ्रिक्शन एक्सेट्रा नहीं है। तो इस प्रकार से आपके पास ये होता है। तो ये इंटरमीडिएट है, ये आपके पास रिएक्टेंट्स हैं, स्टार्टिंग मटेरियल, ये प्रोडक्ट है। सिंपल राइट, यही चीजें तो पढ़ रहे हैं हम। ऊपर से आप देख भी सकते हो कि जो रिएक्टेंट की एनर्जी है वो प्रोडक्ट से ज्यादा होनी चाहिए।
ये भी सबको समझ आ रहा है, बिकॉज प्रोडक्ट ज़्यादा स्टेबल होगा तभी reaction फिजिबली आगे बढ़ेगा, जो बढ़ भी रहा है इस केस के अंदर, ठीक है। तो मुझे क्या समझ आया सिक्स्थ पॉइंट से, मतलब सिक्स्थ पॉइंट क्या है जो चार्ट, उससे मैं सेवन्थ पॉइंट भी लिख सकता हूँ, और वो पॉइंट क्या है कि ES reactions are exothermic in nature, delta H is less than zero. ये भी सबको समझ आएगा क्यों, बिकॉज प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट करोगे तो नेगेटिव वैल्यू आएगी, मतलब सिस्टम से एनर्जी निकल रही है, वही आपके सामने आपको दिख भी रहा है, ठीक है। तो ये क्लियर होना चाहिए। अब चलते हैं questions के ऊपर, लिख लीजिए पॉज करके। आइए क्वेश्चन नंबर वन एंड फिर वापस थ्योरी पे आएंगे थोड़े टाइम में। हमारे पास एक बेंजीन दिया गया जिसके ऊपर कोई ग्रुप आर लगा है, आर है C H three, O C H three and N H two. C H three मतलब टॉलुइन, ओ सी एच थ्री मतलब एनिजोल, एन एच टू मतलब एनिलीन, ठीक है। ओके, देख लेते हैं तो क्या होगा रेट ऑफ ई एस। अब एक इलेक्ट्रोफाइल अप्रोच कर रहा है एक न्यूक्लियोफाइल को, तो क्या हमें न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ानी है या घटानी है? लॉजिकली समझो, हमारा फंडा ये रहेगा कि न्यूक्लियोफिलिसिटी बढ़ा दी जाए एंड इलेक्ट्रोफिलिसिटी बढ़ा दी जाए तो रेट ऑफ द reaction भी बढ़ जाएगा। आप बोलोगे ये कैसे डिटरमाइन हुआ? भाई इस पॉइंट से, इस मैथमेटिकल पॉइंट से देखो दोनों के ऊपर डिपेंडेंट है ना, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी भी बढ़ाएंगे, इलेक्ट्रोफिलिसिटी भी बढ़ाएंगे और ज़्यादा फायदा होगा, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, हमने माना कि एक कॉमन इलेक्ट्रोफाइल है ई प्लस करके, एंड हमने सोचा कि कौन सा न्यूक्लियोफाइल बेस्ट है, तो कौन सा बेस्ट हो जाएगा, सी बी ए। यहाँ पे सिर्फ plus H plus I, G O C है ये, जीओसी, ठीक है। ऑक्सीजन वर्सेस नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का बेटर रहेगा। दूसरा वाला में क्या हो जाएगा, डी बेस्ट बन जाएगा, डी बेस्ट बन जाएगा। मैक्सिमम ग्रुप्स हैं, अगर आपने ये सोचा तो गलत है। वंस अगेन आप उसी झांसे में फंस चुके हो। कौन सा झांसा? हाइपर कॉन्जुगेशन का लेक्चर देखिए, उसमें इधर से ही तो हाइपर कॉन्जुगेशन डिराइव होती है कि यहाँ पे तीन अल्फा है, दो अल्फा है, एक अल्फा है, जीरो अल्फा है, तो रिंग में ज़्यादा कौन दे रहा होगा, तीन अल्फा वाला, तो वहां पे बेटर प्लस एच एवं प्लस आई लग रहा होगा, ठीक है। इसलिए करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, ए बी सी डी, ठीक है। हाइपर कॉन्जुगेशन का डेरिवेशन भी यहीं से होता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट नंबर सी को देखते हैं। नंबर सी में है O H N H two N H C double bond C H three N O two C N. तो पहली बात तो आपको समझ आ गया कि ये तो फर्जी हैं। अब इन फर्जियों में भी ज़्यादा फर्जी कौन सा है, डी, बिकॉज प्लस चार्ज वाला, ठीक है, आपको बताया कैसे होता है डिटरमाइन। ओके, अब चलते हैं between A B and C.
ए बी एंड सी में क्या हो रहा है देखना ध्यान से, ये लोन पेयर दे रहा है हंड्रेड परसेंट रिंग को दे रहा है जब फिनॉल होगा, हंड्रेड परसेंट रिंग को दे रहा है, लेकिन ये लो, ये जो लोन पेयर है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है इधर भी एंड इधर भी, मतलब fifty fifty kind of stuff. Fifty fifty भी नहीं है बल्कि इस साइड ज़्यादा होगा बिकॉज क्वालिटी वाली बात है, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव जाएगा तो बेटर कौन बन जाएगा, बेटर बन जाएगा इन सभी में से बन के आ जाएगा बी देन ए देन, समझ आ गया? तो जीओसी है वन सेकेंड, आज भी जीओसी चलने वाला है पूरे टाइम, लिख लीजिए पॉज करके। नंबर डी पे आइए, आपसे बोला गया है कि मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन को डिटरमाइन करिए इस वाले मॉलिक्यूल के अंदर। नंबर डी में मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन को डिटरमाइन करिए। सोचे फिर क्या होना चाहिए, देखिए ध्यान से, देखना ध्यान से समझना। पहली बात, पोजीशन को डिटरमाइन करने से हमें पहले रिंग डिटरमाइन कर लेते हैं। पहले जैसे यूनिवर्स है, फिर अर्थ है, फिर India, ऐसा करके है ना। तो पहले यूनिवर्स से अर्थ पे आएंगे, फिर अर्थ से India पे आएंगे, ऐसा। ऐसे हम जूम इन करके देख रहे हैं। तो पहले हम रिंग सोच लेते हैं। ये जो लोन पेयर है वो इधर दे रही है, प्लस एम दिखा रही है इस रिंग के ऊपर, लेकिन ये वाली जो रिंग है उसके ऊपर तो मेरे भाई minus M and minus I लग रहा है ना इस कार्बोनाइल का, तो ये तो होगी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, दूसरी वाली होगी इलेक्ट्रॉन रिच। दोनों में से दूसरी वाली ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है। तो हमने पहले रिंग देख ली, अब चलते हैं पोजीशन के ऊपर। अब कैसे देखेंगे पोजीशन? रेजोनेंस। तो जब ये माइनस, सॉरी ये जो लोन पेयर रेजोनेंस करेगा वो इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, तीन जगह जाएगा। अगर मैं बात करता हूं ऑर्थो पोजीशंस पे, तो वहां पे लग रहा है plus M minus I, whereas para position पे भी लग रहा है प्लस एम माइनस आई। क्या plus M plus M same रहेगा? बिल्कुल सेम रहेगा, हमने प्रूव किया था जीओसी में, बिकॉज जो माइनस अगर यहाँ पे है वो सेम यहाँ पे, तो वो इंडिपेंडेंट ऑफ डिस्टेंस है, लेकिन माइनस आई चेंज हो जाएगा। जब बगल में होगा तब ज़्यादा माइनस आई होगा, जब दूर में होगा तो कम माइनस आई होगा। तो मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन कौन सी बन गई? ये वाली, तो पैरा पोजीशन। तो मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है, कैसे डिटरमाइन हुआ? सिंपल है ना, देखो जीओसी है, कोई नई चीज नहीं है ये, ठीक है। EAS is actually GOC का रिवीजन चल रहा है आपका आज, कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी का। अच्छा नेक्स्ट नंबर ई पे चलते हैं। तो नंबर ई में कैसे डिटरमाइन करोगे? ये तो ऑब्वियसली ये बन जाएगा, समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज ये बेटर न्यूक्लियोफाइल बनेगा, ज्यादा पाई बॉन्ड्स हैं। ऐसे भी सोच सकते हो। जो दूसरा तरीका है वो आप ये भी सोच सकते हो कि यहाँ पे रेजोनेंस के द्वारा, ठीक है, तो दो रेजोनेंस बनेंगे, तीन बनेंगे, चार बनेंगे, इसलिए इस वाले में बेटर रेट बन के आ जाएगा जब ईएस कराएंगे। जब इलेक्ट्रोफाइल हमला कर रहा है तो क्या बनता है? कार्बोकैटायन बनता है, उसमें रेजोनेंस होगी ना, तो यहाँ पे ज़्यादा रेजोनेंस हो जाएगी, इसमें कम होगी, उसमें और कम होगी, बस यही है। लिख लीजिए पॉज करके।
नेक्स्ट नंबर एफ के ऊपर चलते हैं। Same question F and G में पूछा गया है। Compare the rate of electrophilic aromatic substitution for F and G. Correct रहा है, करेक्ट रहा है, देखना ध्यान से। यहां पे जो ये ग्रुप है ये कौन सा इफेक्ट दिखाएगा? ये सिर्फ माइनस आई दिखा रहा होगा ना, ओनली। क्यों? बिकॉज ये इसकी जो लोन पेयर है वो सिस्टम से बाहर है। मतलब अगर सिस्टम के लेट में से पाई बॉन्ड्स ऐसे थे तो जो नाइट्रोजन की लोन पेयर है वो पैरेलल टू द प्लेन है, हजार बार तो बता दिया, तो वो रेजोनेंस में नहीं है। तो जब रेजोनेंस में नहीं होगा तो सिर्फ इंडक्टिव दिखाएगा, इलेक्ट्रोनेगेटिव वाले माइनस आई दिखाते हैं, दो माइनस आई, तीन माइनस आई, तो बेस्ट कौन बन जाएगा? बेस्ट ये बन जाएगा। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? प्लीज लेट मी नो, ठीक है। नेक्स्ट नंबर जी के ऊपर चले, है ना सिंपल, जीओसी आता है तो सब आता है, ठीक है, as simple as that. Okay, अब सोचते हैं नंबर जी में क्या होना चाहिए। नंबर जी में देखिए, नंबर ए में तो नॉर्मल रेजोनेंस है, जिसको हम रेजोनेंस बोलते हैं, मीसोमेरिक नहीं, रेजोनेंस है। बी वाले में इलेक्ट्रॉन रिचनेस है, समझ आ रहा है ना क्यों? आप रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स भी बना के देख सकते हो। Lone pair is equal to bond, bond is equal to lone pair, God's equation, negative charge, तो ये बन के आ जाएगा। सिमिलरली ये इलेक्ट्रॉन भी रेजोनेंस में है, तो ये भी इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज है। तो यहाँ पे मीसोमेरिक हो रहा है, यहाँ पे नॉर्मल रेजोनेंस हो रहा है, इसलिए ए तो चला जाएगा अंत में, ये तो समझ आ गया। अब बी एंड सी में से कैसे देखेंगे? ऑक्सीजन दिखा रहा है plus M minus I, nitrogen दिखा रहा है प्लस एम माइनस आई, लेकिन नाइट्रोजन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसलिए माइनस आई कम रहेगा, तो वो जीत जाएगा बी वाले। समझ आ गया? This, these are very famous molecules, furan and pyrrole, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर क्या होगा? नंबर एच ध्यान से देखिए, मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन आपसे पूछी गई है, मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन आपसे पूछी गई है। करेक्ट रहा है, करेक्ट रहा है। सबसे पहले रिंग देख लेते हैं हमेशा की तरह, वही ना, जूम इन करना है अपन को, ऐसे अंदर से स्टार्ट करोगे तो फिर भटक जाओगे, ठीक है। ओके, समझते हैं। तो यहाँ पे आपके पास इस रिंग में ये है, इस रिंग के ऊपर क्या लग रहा है? माइनस एम माइनस आई लग रहा है ना इस वाले ग्रुप का। वेयर एज जो दूसरी रिंग है वहां पे तो ये दे रहा है, प्लस एम लग रहा है। अगर आप रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स भी बनाओगे तो इधर माइनस जाएगा एंड इधर जाएगा इस रिंग में। तो दूसरी रिंग ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है, राइट हैंड साइड वाली, तो इलेक्ट्रॉन रिच डिसाइड हो गया। फिर पोजीशन कौन सी बन जाएगी? ये बन जाएगी। क्यों? इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन क्यों? ऑर्थो के ऊपर जीत गया वही plus M minus I, plus M same है, माइनस आई दूर में कम है। ओके, नंबर आई करिए ट्राई। नंबर आई में हमारे पास एक सिस्टम दिया गया है बाइफिनाइल, एक सिस्टम हमारे पास दिया गया है नैप्थलीन। कौन जीतेगा? ये जीतेगा।
ये समझ आ रहा है ना क्यों? ठीक है, इसका मल्टीपल लॉजिक से समझ सकते हो। एक कि ये 100% एरोमेटिक रहेगा, ये 100% एरोमेटिक रहेगा। आप जब इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाओगे तो यहाँ पे तो एरोमेटिक है, लेकिन फॉर एग्जांपल आपने एक और रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाया तो आपको दिख जाएगा, दिखा या नहीं दिखा? तो ये एरोमेटिक है लेकिन दूसरी नहीं है। तो कार्बोकैटायन को स्टेबिलिटी इधर ज्यादा मिलेगी बिकॉज दो दो चार रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बनेंगे, लेकिन चारों ही एरोमेटिक एरोमेटिक बनने वाले हैं। ठीक है, समझ आ रहा है? इसलिए आई इज मोर स्टेबल। लिख लीजिए पॉज करके। आगे चलते हैं। आगे चलने से पहले हमें एक थ्योरी पढ़नी पड़ेगी एंड फिर दनादन questions करेंगे, उसमें बहुत मजा आएगा आपको। ओके, तो हेडिंग डाल लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए। If electron withdrawing groups are present, if electron withdrawing groups are present on the ring, if electron withdrawing groups are present on the ring। अच्छा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप्स के एग्जांपल्स क्या क्या हैं? बहुत सारे हैं, लेकिन मोस्ट कॉमनली जैसे NO2, और क्या यूज करते हैं हम, CN, एल्डिहाइड, कीटोन, एसिड, और क्या क्या होते हैं, NC, एस्टर, ठीक है। और जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे टाइम के साथ हम लोग और एग्जांपल्स देखेंगे, ठीक है, एक्सेट्रा लगा देता हूँ। और हमने जीओसी में देख के भी रखे हैं, ऐसा नहीं है। अब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट है रिंग के ऊपर। अब हम सोच रहे हैं कि वो कौन सी पोजीशन पे हमला करेगा major प्रोडक्ट बनाने के लिए। समझे फिर क्या होगा? तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ले लिया है नाइट्रोबेंजीन। क्या ले लिया है? नाइट्रोबेंजीन। इसको मैं रिएक्ट करवाता हूं इलेक्ट्रोफाइल के साथ, करवाते हैं आइए। तो फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रोफाइल के साथ रिएक्ट किया, इलेक्ट्रोफाइल ने हमला किया। देखो तीन ही पॉसिबल पोजीशंस हैं, ऑर्थो, मेटा, पैरा। सबसे पहले फॉर एग्जांपल मैंने ऑर्थो पोजीशन ले ली, ले लीजिए। तो अगर मैं ऑर्थो पोजीशन लेता हूं तो प्लस इधर बनेगा ना, और जब इस प्लस में आप रेजोनेंस करवाओगे, समझ आ रहा है, मैं डायरेक्टली दो रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स आगे पहुंचना चाह रहा हूं, तो आपको दिखेगा कि NO2 के लिटरली बगल में प्लस लगा दिया हमने, NO2 के लिटरली बगल में प्लस लगा दिया हमने। इसका मतलब क्या है? ये है very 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 unstable. समझ आ रहा है ना क्यों? बिकॉज लिटरली बगल में लगा दिया है, माइनस एम माइनस आई लगेगा। जो चीज ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है उससे हम और खतरनाक तरीके से विड्रॉ कर रहे हैं। अब जो आता है दिमाग में दैट इज पैरा, बिकॉज वो दूर है, तो फर्स्ट फर्स्ट सबसे पहले दिमाग में पैरा ही आता है। तो अगर मैं पैरा के ऊपर हमला करवा दूं, करवाइए, तो क्या बनेगा? ये बनेगा नहीं बनेगा? बिल्कुल सही बात है, ये बनेगा। और जैसे हमने रेजोनेंस किया, जैसे हमने रेजोनेंस किया, क्या दिखा आपको कि वंस अगेन जो प्लस चार्ज है वो इधर चला गया, प्लस की मैंने ऐसा बनेगा, ठीक है। एंड ये भयंकर, वन सेकेंड समझ आ रहा है ना, भयंकर अनस्टेबल होने वाला है। आप बोलोगे क्यों? बिकॉज बिल्कुल बगल में है जहां पे प्रॉपर तरीके से माइनस एम एवं माइनस आई लग रहा है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे चले नेक्स्ट के ऊपर। अब देखना, अगर हम लोग मेटा पे करवाते हैं, देखो है ना सिंपल, क्या चैप्टर है ये, लेकिन इतना भयंकर इंपॉर्टेंट है ना, इतना भयंकर इंपॉर्टेंट है। आज कुछ पीवाईक्यूज करवाऊंगा मैं आपको, वरना अगले लेक्चर में सारे तो कवर्ड रहेंगे, बिकॉज तब हम लोग करेंगे फ्रीडल क्राफ्ट वाले questions. तो देखिए जब हमने यहाँ हमला किया, अच्छा एमएससी का भी होमवर्क मिलेगा आपको, e2 वाला जो पेंडिंग है वो कर लेना भाई ग्रुप से, कल सुबह तक मिल जाएगा। ये बनेगा, क्या ये स्टेबल है या नहीं है, ये समझ आ रहा है? ये रिलेटिवली स्टेबल है, रिलेटिवली स्टेबल है, समझ आ रहा है क्यों? बिकॉज प्लस इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा। एक चीज समझो यार, स्टेबल और रिलेटिवली स्टेबल में क्या अंतर है, मतलब शब्द ही है ये, लेकिन बोलने का अभिप्राय ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल आपको दस रुपए का लेज लेना है, ठीक है, इसके पास लेट मी से तीन तीन रुपए हैं एंड इसके पास सात रुपए जा रहा है, तो दस रुपए अभी भी नहीं है, अभी भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, लेकिन बाकियों से इलेक्ट्रॉन रिच है। तो पूरी दुनिया ये तो करते रहती है, उसमें क्या वो बीच पे बस बनाते रहते हैं सैंड के कैसल्स, उसका कैसल मेरे से अच्छा, मेरा कैसल उससे अच्छा, एंड में आके बीच का जो पानी है सब ले जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये रिलेटिवली स्टेबल है, रिलेटिवली स्टेबल है बिकॉज अब सिर्फ माइनस आई लग रहा है। क्या ये सभी को समझ आ रहा है डिटेल में? ओनली माइनस आई। तो अब इसको आप लिख सकते हो नोट्स के अंदर, ठीक है, इसको आप लिख लीजिए नोट्स के अंदर। फिर यहाँ पे जब एंड में माइनस एच प्लस हमेशा की तरह, तो ये बनेगा आपके पास major प्रोडक्ट। क्या ये सेम चीज मैं हर ई डब्ल्यू जी के लिए कर सकता हूँ? यस, सभी में सेम ही तो हो गया, सभी में माइनस एम माइनस आई लग रहा होगा, उसी प्रकार से हमने प्रोसीड एंड ये बन गया। तो लिखिए भाई बिल्कुल ढंग से, थ्योरी ऐड करिए, थ्योरी ऐड करिए नोट्स में। If E W G, if E W G is present on, is present on the benzene ring, the benzene ring, then the then the meta position is then the meta position is attacked by the electrophile. Then the meta position is attacked by the electrophile. ठीक है, अब ऑब्वियसली बात हम सेम चीज करेंगे अब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप्स के लिए। तो हेडिंग डाल लीजिए, if electron donating groups are present, if electron donating groups are present, ओ यहाँ पे एक मैं इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा ऑन the ring, चलो बताएंगे टाइम के साथ, आज बताएंगे लेकिन ढंग से देखना, बहुत इंटरेस्टिंग है वो। Okay, electron donating groups are present on the ring. अच्छा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग के एग्जांपल क्या क्या हो सकते हैं? बिल्कुल जो जीओसी से सी एच थ्री हो गया, O H, N H two, O minus, तो ये भी इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ही है। अगर किसी को लग रहा है नहीं है, ये भी है ना, because ring में तो दे ही रहा है, चाहे कम दे रहा हो लेकिन दे तो रहा है। <clears throat> N H C double bond और C H three, etcetera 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 etcetera. क्या ये सबको समझ आ रहा है? अब इसका mechanism डिराइव कर लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे नाइट्रोबेंजीन का एग्जाम्पल लिया, यहाँ पे भी मैं कोई एग्जाम्पल ले लेता हूँ। Let me say phenol for example, phenol. अब अगर मैं इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करवाता हूँ, सबसे पहले मेटा पे करवा देते हैं, because हमने पिछले वाले में मेटा डिराइव किया, तो मैं मेटा पे करवा देता हूँ because वो दिमाग में घूम रहा होगा। तो हमारे पास ये बनेगा। अब देखो ये प्लस जो है वो अनस्टेबल है, क्यों? Because इसके ऊपर सिर्फ माइनस आई लगेगा। आप बोलोगे कैसे? Because जब आप इसमें रेजोनेंस करवाओगे, इधर जाएगा, इधर जाएगा, इधर जाएगा, <clears throat> तो OH तो प्लस एम दिखा ही नहीं पाएगा, because OH के बगल में तो आया नहीं है, ठीक है, रेजोनेंस में आया नहीं, कॉन्जुगेशन में आया नहीं, तो यहाँ पे सिर्फ माइनस आई लग रहा है OH के द्वारा। तो फिर क्या फायदा हुआ उस EDG का? फिर हमने क्या किया, हमने इसको रिएक्ट करवाया E प्लस के साथ, लेकिन ऑर्थो पोजीशन पे करवाते हैं, ऑर्थो पे हमला करवाइए, तो यहां से क्या बन, ये ना डिराइव करने आना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप याद कर जाओ, because आज ही मैं आपको ऐसे questions कराऊंगा जब अगर आप याद करके आओगे तो फिर निकल जाएगी आपकी हवा, ठीक है। ओके, ये बनेगा।
अब ये जो प्लस है, सॉरी ऑर्थो पोजीशन पर अटैक हुआ ना, इलेक्ट्रोफाइल यहाँ लगेगा, प्लस यहाँ लगेगा। क्या ये स्टेबल है या नहीं है? बिल्कुल है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो यहाँ पे प्लस एम भी लग रहा है, माइनस आई भी लग रहा है, सिंपल, तो स्टेबल है। सिमिलरली अगर मैं अटैक करवा दूं अब पैरा पोजीशन के ऊपर, करवाइए पैरा पोजीशन पे, तो वो भी आपको दिख ही रहा होगा अब कि स्टेबल बनने वाला है। देखो ध्यान से, स्टेबल है ना, क्यों? Because ये प्लस इधर जाएगा, देखो ध्यान से, तो अभी भी प्लस एम लग रहा है OH का एंड माइनस आई लग रहा है। तो बेसिकली हमारे पास ऑर्थो एंड पैरा एक्टिवेटेड है, लेकिन रिलेटिवली ज्यादा कहाँ पे होना चाहिए आपके हिसाब से? समझ आ रहा है? पैरा, क्यों? Because वहां पे माइनस आई कम लग रहा होगा OH का, because वो दूर है। इसलिए जब भी हमारे पास, इसको लिख लेते हैं पहले, लिख लीजिए नोट्स के अंदर, पहले ये लिख लिया होगा, फिर थ्योरी ऐड कर लीजिए। Summary, if, if electron donating groups, if electron donating groups are present on benzene, are present on benzene, then, then the ortho or para positions are attacked. Then the ortho or the para positions are attacked. ठीक है, अब मुझे बताइए लॉजिकली, ठीक है, अब मुझे बताइए लॉजिकली कि major कौन सा होगा? major पैरा होगा। इसके बहुत रीजंस होते हैं, ठीक है, जैसे एक रीजन तो मैंने अभी बता दिया आपको माइनस आई वाला, लेकिन जो यहाँ पे सोच रहा होगा, दिमाग लगा रहा होगा, उसको डाउट आएगा कि भाई सी एच थ्री में तो प्लस एच एवं प्लस आई है, ऑर्थो पैरा पे प्लस एच सेम, लेकिन ऑर्थो पैरा पे ऑर्थो पे प्लस आई ज्यादा होगा, लेकिन क्राउडिंग, ठीक है, क्राउडिंग, ऑर्थो पे क्राउडिंग भी तो ज्यादा होगी ना, अगर मैं एल्काइल ग्रुप्स लेता हूँ जिनमें ही प्लस आई पॉसिबल हो पाएगा अलॉन्ग विद प्लस एच, आ रहा समझ नहीं? तो वहां पे भी पैरा ही major बनने वाला है, ठीक है। तो लिख लीजिए major is para, major is para. I hope clear हो गया, सबको समझ आ गया, प्रॉपर डेरिवेशन करवा दी, मतलब सिंपल सा डेरिवेशन है, कोई हाई फाई चीज नहीं है ये। ओके, आगे चले फिर questions करते हैं तब और चीजें क्लियर होंगी। नंबर जे ट्राई करिए, आपको दिया गया है एक मॉलिक्यूल जहां पे सी एच थ्री प्लस एक बार लिया गया, हमसे बोला गया major प्रोडक्ट बताइए कौन सा बनेगा। तो समझना, पहली बात एन एच टू, एक चीज समझो यार पहले यहां से आगे बढ़ने से पहले, इलेक्ट्रोफाइल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच है। जब इलेक्ट्रोफाइल आएगा ढूंढते ढूंढते न्यूक्लियोफाइल को तो उसको ऐसे डेविएट कौन कर रहा होगा, मतलब झुला कौन रहा होगा, घुमा कौन रहा होगा हवा में? न्यूक्लियोफाइल। तो जो चीज ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होगी वो उस इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट को ज्यादा अच्छे तरीके से घुमा पाएगा ना। तो अगर मैं बात करता हूं इन दोनों में से, पहले ग्रुप्स की बात करते हैं फिर पोजीशंस पे आते हैं। तो दोनों में से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा होगा? ये होगा या नहीं होगा? बिल्कुल ये हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट रिंग को दे रहा है, लेकिन यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी या जो भी है एक्सेट्रा वो हो रहा है। ये कौन कौन सी पोजीशंस को एक्टिवेट करेगा? ये वाली, ये वाली एंड ये वाली। क्या आपको समझ आ रहा है? पैरा पे तो हमला नहीं हो पाएगा, वो ब्लॉक्ड है। आप बोलोगे क्यों? Because ये मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूं। अगर आप पैरा पे हमला करते हो, जैसे इस केस में आपने हमला किया, तो क्या दिखेगा आपको? तो आपको दिखेगा कि हमारे पास तो H plus ही नहीं है ना एलिमिनेट करने के लिए, तो एरोमेटिसिटी वापस ही नहीं आएगी, तो फिर वो EAS कैसे हुआ? ये तो एडिशन हो गया, और एडिशन तो हम लोग करवाना नहीं चाहेंगे। बेसिकली पैरा पे जगह ही नहीं है, मतलब घर में जगह ही नहीं है तो गेस्ट कहाँ रखेंगे, तो ऑर्थो पे ही हमला करना पड़ेगा। तो जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा वो दोनों में से किसी पे भी करवा दीजिए, ये बन जाएगा। क्लियर है ना सभी को कैसे किया जा रहा है? आगे चलते नंबर एल, NO2 plus दिया गया है, one मोल NO2 plus दिया गया है, दोनों में से किसके ऊपर हमला होगा ये आपसे पूछा गया, समझे? फिर देखना, तो यहाँ पे इस वाले रिंग के ऊपर सिर्फ plus H and plus I लग रहा है, वेयर एज जो दूसरी वाली रिंग है उसके ऊपर plus M and minus I लग रहा है। ये सभी को समझ आ रहा है नहीं आ रहा है क्या चल रहा है? अब हमें देखना है कि कौन सी पोजीशन इलेक्ट्रॉन रिच है। तो ऑब्वियस सी बात है ortho and para positions are electron rich, इसमें कोई दो राय नहीं है ना। रेजोनेंस भी करवाओगे तो जो लोन पेयर है वो ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे माइग्रेट करेगी माइनस बन के। तो कौन सी पोजीशन ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होगी? पैरा वाली ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच हो जाएगी। आप बोलोगे क्यों? लिटरली दो सेकंड पहले डिराइव किया है उसका आंसर, तो ये बन के आ जाएगा major प्रोडक्ट। आ रहा है समझ सभी को? धीरे धीरे करके आगे चलते हैं। नेक्स्ट नंबर एल के ऊपर करिए try. C H three C H two plus दिया गया है और हमसे बोला गया है कि major प्रोडक्ट क्या बनेगा। पी वाई क्यूज भी करेंगे, आप बोलेंगे इतना आसान होता है ये सब, सब करवाया जाएगा। ओके, अब देखो ध्यान से, दो रिंग्स हैं, दोनों में से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा है वो डिटरमाइन करते हैं। ये तो खींच रहा है ना भाई, तो ये रिंग हो गई फर्जी रिंग, लेकिन ये जो लोन पेयर है वो दे रहा है, तो दूसरी रिंग पे हमला होगा, इतना समझ आ गया। लेकिन कौन सी पोजीशन पे होगा वो समझना पड़ेगा। तो ये है ortho meta para meta ortho, तो ये तो ब्लॉक्ड है ऑलरेडी, ऑलरेडी फिल्ड है।
ऑब्वियस सी बात है पैरा पे हमला हो जाएगा, ठीक है। क्यों? बिकॉज यहाँ पे माइनस आई कम लगेगा, प्लस एम सेम लगेगा, तो फाइनल major प्रोडक्ट ये बन जाएगा। ओके, आगे चलें। नंबर एम, H प्लस दिया गया है, H प्लस क्या करेगा? प्रोटोनेशन करेगा। जैसे प्रोटोनेशन हुआ, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव बन गया, तो वो निकल जाएगा पानी के रूप में अच्छी तरह खींच के, डिहाइड्रेशन reaction, तो हमारे पास एक कार्बोकैटायन बन के आ जाएगा। ये समझ आ रहा है सभी को? अब क्या होगा, अगर आप ये सोच रहे हो कि यहाँ पे माइनस एच प्लस होके हमारे पास डबल बॉन्ड बन जाएगा, तो वो गलत आंसर है। क्यों? बिकॉज जैसे इलेक्ट्रोफाइल बन गया वो हमला कर देगा न्यूक्लियोफाइल के ऊपर। आपको समझ आ रहा है? At the end of the day electrophilic aromatic substitution is an acid base reaction, and acid base reactions are much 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 faster than any reactions. पिछले लेक्चर में आपको बताया था। एसिड बेस क्यों हो रहा है? Z माइनस एवं E प्लस ना, तो Z माइनस क्या है? एसिड है, सॉरी Z माइनस क्या है? बेस है, जैसे फॉर एग्जांपल OH माइनस सोचने के लिए। E प्लस क्या है? एसिड है, जैसे H प्लस सोचने के लिए। समझ रहे? तो at the end of the day electrophilic aromatic substitution है तो एसिड बेस reaction ही, चाहे आप उसको कुछ भी बोल लो। तो यहाँ पे भी वही हो रहा है, इलेक्ट्रोफाइल है, एक न्यूक्लियोफाइल है, एसिड बेस हो जाएगा इंटरनली। करवाइए। अब डाउट आएगा कौन सी पोजीशन पे होना चाहिए, अब वो समझते हैं, ध्यान से देखना बिल्कुल। यहाँ पे ग्रुप कौन कौन से, इसको हटा देते पहले, ग्रुप कौन कौन से हैं जो न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रोफाइल को स्वे करेंगे अपनी तरफ, अट्रैक्ट करेंगे। वो बस ये है ना, जो दो अल्फा हाइड्रोजन लेके प्रेजेंट है, मतलब वो प्लस एच दिखा रहा है, प्लस आई दिखा रहा है। तो कौन कौन सी पोजीशंस को वो रिच करेगा? ऑर्थो एवं पैरा। तो इसके लिए ऑर्थो कौन कौन सी? ऑर्थो ये है, पैरा ये है, ऑर्थो ये। अब थोड़ा ना दिमाग लगाना सीखो, रटना मत सीखो। क्या ये पैरा पे हमला कर पाएगा? क्या ये पैरा पे हमला कर पाएगा? बिल्कुल भी नहीं, जगह ही नहीं है। तो यहाँ पे जो हमला हो जाएगा वो ऑर्थो पे ही करना पड़ेगा। करवाइए। तो यहाँ से हमारे पास बन के आ जाएगा ये। चलो स्टेप बाय स्टेप, बिकॉज अभी इनिशियल questions में हम, तो अभी तक ये बनेगा। जब हमला हुआ तो जो हमारे पास प्लस है वो इधर होगा, ये सभी को समझ आ रहा है, प्लस इधर होने वाला है। अब लास्ट में क्या हो जाएगा? माइनस एच प्लस। लो मैंने स्टेप बाय स्टेप भी करके दिखा दिया। तो जैसे माइनस एच प्लस किया, समझ आ रहा है, बेंजीन की एरोमेटिसिटी भी वापस आ, तो ये major बन, इंट्रामोलिकुलर Electrophilic Aromatic Substitution हो गया यहाँ पे। लिख लीजिए पॉज करके।
Next number N, yes interesting है, करना ट्राई। हमसे बोला गया है कि चार प्रकार के हैलोजन्स हैं and ortho by para ratio minimum कहाँ पे बनेगा अगर मैं प्रोडक्ट के रूप में बात करूं, ये आपको दिया गया है। एक बार फ्लोरोबेंजीन, एक बार क्लोरोबेंजीन, एक बार ब्रोमोबेंजीन, एक बार आयोडोबेंजीन। अच्छा, सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या होगा। मुझे ऑर्थो बाय पैरा रेशियो को मिनिमम करना है, मैथ्स है ना, लॉजिकली कहाँ मिनिमम होगा, जहां पे पैरा ज्यादा होगा। अब अगर मैं बात करता हूं फ्लोरीन के बारे में तो वो लगा रहा है प्लस एम एवं माइनस आई, वेयर एज ये तीनों लगा रहे हैं plus M minus M and minus I. तो मुझे एक चीज लॉजिकली सोच के बताओ, कौन सा जो न्यूक्लियोफाइल है वो घुमाएगा इलेक्ट्रोफाइल को अच्छे तरीके से? कौन सा ऐसा न्यूक्लियोफाइल है? फ्लोरो वाला, बिकॉज वो लिटरली इलेक्ट्रॉन रिच है ना, प्लस एम है एंड माइनस आई, लेकिन यहाँ पे plus M minus M minus I तीनों है, मतलब माइनस एम भी है एक्स्ट्रा में, इसीलिए यहाँ पे जो पैरा बन जाएगा वो मैक्सिमम बन जाएगा एंड ये आपके पास बन के आ जाएगा करेक्ट आंसर। अब ऑब्वियसली यहाँ पे डाउट आ रहा होगा, मैं एक और लॉजिक से क्लियर करता हूँ। जैसे फ्लोरीन में आपके पास टू पी टू पी हो रहा है ना, जीओसी के टाइम पे सब बता के रखा है, फ्लोरीन में टू पी थ्री पी हो रहा है, उसी प्रकार से two P four P two P five P, तो ज़्यादा अच्छी इंटरेक्शन कहाँ हो रही होगी रेजोनेंस के टाइम पे? फ्लोरीन में, तो वहाँ पे जल्दी हमला करेगा इलेक्ट्रोफाइल। ठीक है, अभी भी समझ नहीं आया तो ये स्क्रीनशॉट देखिए क्लेडन का, ये ऑफिशियल स्क्रीनशॉट है क्लेडन का, जहां पे कि आप देख सकते हो कि मेरे पास fluorobenzene, chlorobenzene, bromobenzene, iodobenzene products formed, para में 86% पैरा बन रहा है अगर मैं फ्लोरोबेंजीन ले रहा हूं। At the end of the day क्या आपको दिखाई दे रहा है सभी में पैरा ही major बन रहा है। देखिए ध्यान से, all of these are para directing only, but fluorine वाले में ज्यादा पैरा बन रहा है बिकॉज वो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है इन सभी में से, सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है सभी में से। ठीक है, तो यहां से आपको एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट दिख रहा है जो मैं इजाद कर रहा हूं, वो क्या है, ऑल्दो ये डीएक्टिवेटिंग है because at the end plus M minus M for example cancel हो गया दिमाग में, माइनस आई बचा, डीएक्टिवेटिंग है फिर भी ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है। ठीक है, इसके ऊपर हम आएंगे थोड़े टाइम में, ठीक है, इसको होल्ड पे रखना, आज ही आएंगे, और वो एक फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी है। ये समझ आ गया ना सभी को? ये सभी को समझ आ गया क्या हो रहा है? इसको आप नोट्स में ऐड करना चाहते हो कर सकते हो, लेकिन वंस अगेन आपको वो नहीं करना है, क्या बोलते हैं, याद नहीं करना, ये बस समझाने के लिए है। ठीक है, ओके, आगे चलते हैं फिर नंबर ओ के ऊपर ट्राई करिए। सी एफ थ्री दिया गया है, साथ में N O two plus B F three minus दिया गया है, क्या बनेगा major प्रोडक्ट? पहली बात, क्या हमें समझ आता है कि सी एफ थ्री क्या है, ई डब्ल्यू जी है या नहीं है?
बल्कि इतना खतरनाक ईडब्ल्यूजी होता है ये, याद आ रहा है कि ये आपके पास फ्लोरीन से भी खतरनाक माइनस आई दिखा रहा होता है। कहाँ पे प्रूव किया ये? इंडक्टिव इफेक्ट के टाइम पे। तो यहाँ पे मेटा डायरेक्टिंग बन जाएगा and hence meta product major बन जाएगा। आगे देखते हैं, दो रिंग्स हैं, ठीक है, कौन से रिंग ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच चाहिए तो सपने में भी सही होना चाहिए, ये वाले। ये समझ आ गया ना क्यों? Because यहाँ पे ये खतरनाक विड्रॉइंग ग्रुप है, तो ये तो नहीं होगी। तो इनमें से ortho ortho para, obviously para जीतेगा इस केस के अंदर। क्यों? रीजन आपको पता ही है, पैरा डायरेक्टिंग। नेक्स्ट आगे चलते हैं, लिख लीजिए पॉज करके। आपको ऐसे ही क्वेश्चन में एडिट करके नहीं लिखना है, आपको प्रॉपरली लिखना है, ठीक है। ओके, नंबर क्यू को ट्राई ट्राई। आपसे बोला गया है major प्रोडक्ट क्या बनेगा, NO2 plus ClO4 minus nitration. Nitration के ऊपर मैं और फोकस अमीन्स चैप्टर के अंदर करता हूँ, because तभी आपके पास वो अमीन्स के ऊपर नाइट्रेशन करके इंटरेस्टिंग चीजें बनती हैं। ओके, तीन रिंग्स हैं, प्रैक्टिकली दो रिंग्स हैं। कहाँ पे अटैक होना चाहिए ये हमसे पूछा गया है, कहाँ पे हो जाएगा। हमें क्या, देखो हमें क्या चाहिए, आरडीएस क्या है। अब इस क्वेश्चन में आप ऑर्थो पैरा से कुछ कर ही नहीं सकते हो, है ना, अटक गए ना, इस क्वेश्चन में नहीं हो पाएगा। इसलिए बोल रहा हूँ आपको बिल्कुल बेसिक लॉजिक से जाना है कि कहाँ पे हमला होना चाहिए, कि कहाँ पे हमला होना चाहिए। अब देखना ध्यान से, हमारे पास तीन रिंग्स हैं। अब जीओसी के टाइम पे मैंने आपको बता के रखा था क्या कि मिडल रिंग अनस्टेबल होता है, लीस्ट स्टेबल होता है। वहां पे हमने वो P and Q X and Y example द्वारा भी प्रूव किया था। तो जो हमला होने वाला है वो तो होने वाला है मिडल रिंग के ऊपर ही। अब कहां पे होगा वो सोचना है, दोनों आइडेंटिकल है ना, तो यहां पे हो जाए। अब इसको एक और लॉजिक से समझ सकते हो, ठीक है। देखो अगर मैं इस मिडल रिंग को ऐसे मानूं, इसके ऊपर एक ग्रुप है ना कुछ आर, एक ग्रुप है कुछ आर। अब दिख गया या नहीं दिखा? ये ग्रुप कौन कौन से इफेक्ट दिखा सकता है? Plus M, minus M, minus I. ये कौन कौन से दिखा सकता है? Plus M, minus M, minus I. आपको एक चीज दिखाई दे रही है कि plus M minus M minus I, although जैसे अभी दो मिनट पहले देखा हमने, ऑल्दो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है नेट में, because plus M minus M दिमाग में कैंसिल कर सकते हैं और माइनस आई नेट में बचता है, लेकिन फिर भी वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग बनता है। क्यों हो रहा है ऐसा? Because at the end of the day nucleo electrophile क्या देखते देखते आ रहा है? क्या वो माइनस आई ढूंढते ढूंढते आ रहा है? नहीं, वो प्लस एम ढूंढते ढूंढते आ रहा है। आ रहा है समझ? तो उसको बाकी, जैसे आप टॉक्सिक रिलेशनशिप्स में होते हो, ठीक है, जो होंगे भी बहुत सारे यहाँ पे, उनके साथ क्या होता है, वो सारी गंदी चीजें इग्नोर कर देते हैं और बस एक अच्छी चीज को पकड़ के बैठे रहते हैं कि हाँ ये तो अच्छा है चाहे बाकी गंदा है। बस वही हो रहा है इस रिलेशनशिप में भी, ये भी टॉक्सिक रिलेशनशिप है, ठीक है। एट the end है तो डीएक्टिवेटिंग ही, लेकिन जो इलेक्ट्रोफाइल है वो बोल देता है ठीक है एटलीस्ट प्लस एम तो है ना, तो बस उसी द्वारा अट्रैक्ट होके उससे चिपकने आ जाता है। एज सिंपल एज दैट। इससे ज़्यादा सिंपल तरीके से मैंने समझा सकता। ऑल दो मैं क्वेश्चन करवाऊंगा इसके ऊपर जो एक्सपेक्टेड भी है, लेकिन ये चीज़ अब आपको दिमाग में घुसना चाहिए। ओके, नंबर आर में चलते हैं। नंबर आर में ध्यान से देखिए क्या होगा, पहले वो समझते हैं। कौन सी रिंग ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है? देखिए प्लस एम, प्लस एम, थोड़ा सा इधर भी, तो दो प्लस एम लग रहे हैं इस रिंग पे, इस रिंग पे कुछ भी नहीं लग रहा है, एक बस अल्फा हाइड्रोजन है, ठीक है। तो कौन जीतेगा? आंख बंद करके आपके पास ये जीतना चाहिए। अब उनमें से भी कौन सी पोजीशन ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है वो समझने की कोशिश करते हैं, तो बिल्कुल ध्यान से देखना। इसके लिए ऑर्थो ये है, पैरा ये है, नीचे वाले के लिए, नीचे वाले के लिए ऑर्थो ये है, ये तो सभी का समझ आ गया। तो लॉजिकली ये सभी का है, इन दोनों में से भी ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा है? ये ग्रीन वाला, तो ये डोमिनेट करेगा। तो हटाइए इसको, हटाइए इसको, व्हाइट वाले को, तो डोमिनेट ग्रीन वाला कर रहा होगा व्हाइट वाले के ऊपर। अब दोनों में से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा है वो समझने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल ध्यान से देखना। इस पोजीशन पे प्लस एम सेम, इस पोजीशन पे प्लस एम सेम, लेकिन इस पोजीशन पे इसका माइनस आई ज्यादा है, समझ आ रहा है? इस पोजीशन पे इसका माइनस आई है। दोनों में से बेटर माइनस आई किसका होगा? इसका होगा ना, जो एक अमाइड ग्रुप है, बिकॉज वहां पे कार्बोनाइल भी खींच रहा होगा, इसलिए जो मोस्ट इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन बनेगी वो बननी चाहिए ये। अगर आपने सोचा तो गलत है, देखो कैसे फंसाया। करेक्ट आंसर क्या होगा? जो करेक्ट आंसर बन के आ जाएगा वो बन जाएगा ये। अब आप बोलोगे क्यों? बिकॉज आप एक रूल भूल रहे हो। कौन सा रूल आप बता सकते हैं सोच के? दैट इज डीएनपी रूल। देखो प्लीज डू नॉट बारीक बारीक गलतियां करोगे, आ गया ना समझ क्या हो रहा है। तो डीएनपी क्या बोलता है? यहाँ पे distance matters over number, power बिल्कुल लास्ट में आता है, इसलिए ये जीत जाएगा। आ रहा है मजा नहीं आ रहा है? ठीक है, आ रहा है ना। नेक्स्ट आगे चलते हैं नंबर एस के ऊपर। एन टू ओ फाइव दिया गया, साथ में ये बड़ा सा ग्रुप है, हमसे पूछा गया कहाँ पे लगेगा। पहली बात एन टू ओ फाइव क्या है? इनऑर्गेनिक में आपने पढ़ा होगा एन टू ओ फाइव के बारे में। It is nothing but N O three minus one and N O two plus, ये है ना, एन ओ टू प्लस है, <laughs> कुछ भी नहीं है आपके पास, फैंसी नेम है उसका। अब देखते हैं कि कहाँ पे हमला करेगा, वो समझने की कोशिश करते हैं। कौन सी रिंग ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है? ये तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इसके ऊपर तो सिर्फ माइनस एम माइनस आई लग रहा है। दूसरी रिंग में देखो भाई कितनी इलेक्ट्रॉन रिच, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है, ये भी दे रहा है, तीनों ही देने वाले हैं।
लेकिन कौन सी पोजीशन ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिच होगी, अब हम वो समझने की कोशिश करेंगे। तो ओ सी एच थ्री है, साथ में नाइट्रोजन है, कौन डोमिनेट करेगा? चलो दोनों को ले लेते हैं, ठीक है। तो लेट मी से मैं ओ सी एच थ्री वाले को ग्रीन कलर से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ग्रीन से। तो इसके लिए आपके पास ऑर्थो, पैरा, दूसरा ब्लॉक्ड है, नाइट्रोजन के लिए व्हाइट कलर, तो इसके लिए ऑर्थो, ऑर्थो, पैरा ब्लॉक्ड। ओह मजेदार भाई साहब, ये तो मजेदार हो गया। समझ आ गया क्यों? बिकॉज यहाँ पे भी दो लग रहा है, यहाँ पे भी दो लग रहा है, तो कौन डोमिनेट करेगा? अब हमें इंडक्टिव से सोचना पड़ेगा ना, बिकॉज बाकी सब तो सेम हो गया। तो यहाँ पे ओ सी एच थ्री का इंडक्टिव लग रहा है, यहाँ पे नाइट्रोजन का इंडक्टिव लग रहा है, तो कौन जीतेगा? ये जीत जाएगा। तो हेंस एन ओ टू यहाँ लगेगा। अरे भाई साहब मजेदार क्वेश्चन, ठीक है, लिख लीजिए भाई पॉज करके। आगे चलते हैं number T, B R two and C C L four दिया गया है। इसका मतलब क्या है, जहां से हमने डेरिवेशन किया था उस वाले क्वेश्चन पे हम आए हैं। यहाँ पे कौन कौन से ग्रुप्स हैं जो डोमिनेट कर रहे हैं इस रिंग के अंदर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये तो फर्जी है, ये डोमिनेट करेगा, तो इसके लिए ये है एंड ये है, इतना ही है ना, और कुछ भी नहीं है। अब दोनों में से कौन जीतेगा, ये तो आंख बंद करके भी सही आना चाहिए आपका कि यही जीतेगा, बिकॉज इधर इधर कभी माइनस ही लग रहा होगा, तो ये major प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई नंबर टी को पॉज करके। आगे चलते हैं नंबर यू। कुछ अल्कोहल दिया गया, एच प्लस दिया गया, कौन सी पोजीशन पे हमला होगा ये पूछा गया। तो अभी तक हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल क्लियर्ड नहीं है कि क्या है, तो क्या इलेक्ट्रोफाइल यहाँ पे होगा, ध्यान से देखना। तो जब मैं एच प्लस लूंगा तो आपके पास ये बनेगा, प्लीज अंडरस्टैंड, जल्दबाजी में गलत मत बना देना, ये बनेगा लेकिन वो रीअरेंज भी करेगा, ठीक है, ये गलती मत करना, ये बनेगा। तो इलेक्ट्रोफाइल हमारा प्रिपेयर्ड है। अब पोजीशन देख लेते हैं, तो ये रिंग फर्जी है because minus M minus I, लेकिन दूसरी रिंग इलेक्ट्रॉन रिच है because plus M and minus I. कौन सी पोजीशंस अवेलेबल है, सिर्फ यही है, तो यहीं पे हमला हो जाएगा इलेक्ट्रोफाइल का, बस ये बन जाएगा। समझ आ रहा है नहीं आ रहा, सिंपल है ना। Next number V, B R two C C L four, एक ही रिंग है, उसमें पोजीशन देखनी है। अब बोलोगे एन एच टू, ठीक है, N H two plus M थोड़ी दिखा रहा है, ठीक है, ये तो माइनस आई दिखा रहा होगा ना इस केस में, बिकॉज वो रेजोनेंस में थोड़ी है, रेजोनेंस में सिर्फ यही है जो प्लस एम दिखा रहा है, तो ये डोमिनेट करेगा। इसके लिए ऑर्थो ये है, मेटा पैरा मेटा ऑर्थो ये है। अब दोनों में से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच पोजीशन कौन सी होगी, ऑब्वियस सी बात है पैरा वाली हो जाएगी, ये तो जो डेरिवेशन हुआ वहीं से आपके पास आता है, ठीक है, because less minus I, para directing बन जाएगा, तो हेंस ये major प्रोडक्ट बन के आ जाएगा ई एस के बाद। नंबर डब्ल्यू, अब देखिए पहले इलेक्ट्रोफाइल सही जनरेट करो भाई, ये है लेकिन रीअरेंज करके ये, ये बनेगा, गलत अटैक मत कर देना जल्दबाजी में।
कौन डोमिनेट करेगा? अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है, ये करेगा, इसलिए यहाँ पे जाके लग जाएगा पैरा पोजीशन। समझ रहे हैं ना सभी को क्या चल रहा है? नेक्स्ट आगे चलते हैं। ए आपके पास ये बन रहा है, क्या बनेगा? पैरा डायरेक्टिंग, इस पोजीशन पे चला जाएगा, इधर कार्बोकेटाइन बनेगा। अब कौन डोमिनेट करेगा इन दोनों में से? ये करेगा ना, बिकॉज ये प्लस एम दिखा रहा है, ये सिर्फ plus H and plus I दिखा रहा है, इसलिए ऊपर वाला ज्यादा डोमिनेटिंग है, तो यहाँ पे लगा दीजिए इसको, तो लग जाएगा। लेफ्ट राइट से फर्क नहीं पड़ता, कहीं भी लगा दो। उसके बाद B R two C C L four है तो बी आर प्लस आएगा। अब भी कौन डोमिनेटिंग है? यही है ना। सिंपल लग रहा नहीं लग रहा टॉपिक, लिख लीजिए पॉज करके। नंबर वाई, अब हमारे पास देखिए एक क्लियर पोजीशन नहीं है कि कहां पे हमला होना चाहिए इस क्वेश्चन के, ठीक है। ये लॉजिकली कितनी पोजीशंस हैं जिनके ऊपर हमला हो सकता है? दो है ना, दो ही है, जो है एक ये अल्फा, एक ये है बीटा, बाकी सब आइडेंटिकल है। जैसे तो देखो तो alpha beta identical, alpha beta identical, identical, one two बोल लीजिए, अल्फा बीटा बोल लीजिए, आइडेंटिकल है। फॉर एग्जाम्पल एक बार मैं अल्फा वाले के ऊपर हमला करवाता हूं, ठीक है, ऐसा तो सोचना पड़ेगा। जिस क्वेश्चन में कुछ नया हो रहा होगा वहां पे हमें आरडीएस से जाना पड़ेगा ना, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप से। तो ये बनेगा अगर मैं अल्फा के ऊपर हमला करता हूं। मेरे भाई अगर मैं बीटा के ऊपर हमला करूं तो क्या बनेगा, करवा के देखते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल जो बीटा पोजीशन है वहां पे हमला कर दिया, ये बन गया। दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा? अब देखो एक हो गया कि आप पूरे रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बना के देखो, वो हो गया भाई ठीक ठाक तरीका। लेकिन अगर थोड़ा स्मार्टली खेलो तो आपको समझ आएगा कि यहाँ पे वो इस प्रकार से रेजोनेंस में जा रहा है, एक कॉन्टिन्यूस रेजोनेंस में। यहाँ पे कॉन्टिन्यूस तो है, लेकिन अगर मैं बोलता हूँ कि यहाँ से एक्स स्ट्रक्चर्स हैं, एक्स मतलब इधर, तो इधर भी एक्स बनेंगे ना, बिकॉज बेंजीन तो सेम है दोनों में। लेकिन यहाँ पे आपके पास बन रहे हैं दो स्ट्रक्चर, लेकिन यहाँ पे तो एक बन रहा है ना, बिकॉज ये सीधे इधर चला गया, एक ही बन रहा होगा। तो एक तरीका ये हो गया स्मार्टर तरीका सोचने का कि भाई ऊपर वाला नीचे वाले से ज्यादा स्टेबल बन रहा है। दूसरा तरीका क्या हो गया कि दोनों के आपने रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बनाए, ऊपर में आपको वैसे ही ज्यादा मिलने वाले हैं इसलिए वो ज्यादा स्टेबल हो जाएगा, बस ये। ओके, तो यहां से फिर हमने माइनस एच प्लस कर दिया एंड जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आ गया that is equal to क्लियर है ना सभी को कैसे बन रहा है? तो यहाँ पे हमें बेसिक कंसेप्ट से जाना पड़ा बिकॉज कोई पोजीशन नहीं है तैयार अटैक होने के लिए। लिख लीजिए पॉज करके। नंबर जेड पे आइए। अब देखो तीन रिंग्स, क्या फंडा? मिडिल रिंग, याद आ रहा है नहीं आ रहा है? Middle ring is the least stable, GOC में हमने डिराइव किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिडिल रिंग में जो पोजीशंस हैं दोनों आइडेंटिकल हैं, कहीं पे भी करवा दो तो ये बन के आ जाए। आ रहा है समझ? क्या सेम चीज जेड वन में नहीं हो जाएगी? Middle ring is the least stable, तो वहां पे करवा दीजिए। देखो है, देखो है GOC at the end of the day. मतलब दूसरा तरीका क्या, अटैक करवा के प्लस के रेजोनेंस देख लीजिए, तो आपको एक कॉन्टिन्यूस रेजोनेंस मिल जाएगा ना पूरे सिस्टम में, बस वही है। पॉज करके लिख लेना। जेड टू पे आइए, एन ओ टू प्लस, जहां पे दोनों मिथाइल मिथाइल अब हमारे पास मेटा पोजीशंस पे हैं एक दूसरे के रिस्पेक्ट में, तो क्या होगा वो समझते। देखिए तो जो ऊपर वाला ग्रुप है वो यहाँ को इलेक्ट्रॉन रिच कर रहा है, इसको कर रहा है, इसको कर रहा है, सिंपल। जो नीचे वाला है वो इसको कर रहा है, इसको कर रहा है, इसको। तो प्रैक्टिकली तीनों ही पोजीशंस इक्विवेलेंटली इलेक्ट्रॉन रिच है। तो कौन से पे हमला होना चाहिए? पहली बात, ये दोनों तो आइडेंटिकल ही हैं, इसमें तो कोई डाउट नहीं है ना किसी को। कंपटीशन इन दोनों के बीच में है, समझ आ रहा नहीं आ रहा? यहाँ पे क्राउडिंग ज्यादा है ना, क्राउडिंग ज्यादा है, इसलिए हमला इन दोनों में से किसी एक पे हो जाएगा। दोनों आइडेंटिकल है, कहीं पे भी करवा दीजिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने इधर करवा दिया। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? नेक्स्ट, ये दिया गया है H plus, तो पहले तो हमें सही से बनाना पड़ेगा कि कटायन क्या है। क्या आप रीअरेंजमेंट के बाद इधर तक पहुंच सकते हैं? बिल्कुल पहुंच सकते हैं, दो हाइड्राइड, अ, शिफ्ट के बाद। ठीक है, ये बन गया। अब आते हैं कौन सी पोजीशन इलेक्ट्रॉन रिच है। ये plus H plus I plus M minus I, तो ये डोमिनेटिंग होगा। सिर्फ ऑर्थो ही अवेलेबल है तो वहीं पे करवा दीजिए, ये आपके पास फाइनल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। सिंपल, लिख लीजिए पॉज करके। आगे चलते हैं जेड फोर पे। जेड फोर को ट्राई करो, यस इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, करें try. C L two C C L four. अब अगर हम ध्यान से देखें तो हमें क्या समझ आ रहा है, हमारे पास कोई भी पोजीशन डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है अटैक करवाने के लिए। आप बोलोगे क्यों? मतलब है, आपको समझना पड़ेगा कैसे डिराइव हो रहा है। वैसे आप समझ सकते हो, हाँ देखो ध्यान से, हमारे पास तीन प्रकार के ग्रुप लगे हैं डायरेक्टली बेंजीन के साथ। एक ये जहाँ पे जीरो अल्फा, एक ये जहाँ पे जीरो अल्फा, एक ये जहाँ पे टू अल्फा। अरे तो सिंपल हो गया अगर आपने ऐसे सोचा तो। तो डोमिनेटिंग कौन होगा? ये होगा ना, और कौन होगा?
अब इसके लिए कौन कौन सी पोजीशंस इलेक्ट्रॉन रिच हो रही है, देखना ध्यान से। ऑर्थो ये है ना इसके लिए, ऑर्थो मेटा पैरा फर्जी हो गया, मेटा ऑर्थो, तो एक ही पोजीशन हमारे पास उपलब्ध है, तो करेक्ट आंसर क्या बन के आ जाएगा, वो बन के आ जाएगा ये। इसी प्रकार का क्वेश्चन आपके पास JEE Advanced 2020 में भी आया था एंड 2019 के अंदर मेरी class में एक बच्चा था आयुष गुप्ता, उसने ये डीपी, ये डीपी पे क्वेश्चन था, डायरेक्टली मैंने वीडियो भी बनाई होगी, देख लेना एक बार, JEE Advanced 2020 वाली वीडियो है वो, ठीक है। आयुष गुप्ता ने क्वेश्चन ऐसा डाउट पूछा था एंड वही क्वेश्चन आ गया था एग्जामिनेशन में डायरेक्टली class. ओके आगे चलें फिर, ट्राई करिए next Z five O minus versus C H three. O minus तो भाई साहब ओ एच से भी अच्छा प्लस एम दे रहा है, because वहां पे चार सेपरेशन ही नहीं है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर ये बन जाएगा, कोई दो राय नहीं है। पॉज करके लिख लीजिए भाई साहब जल्दी से, आगे चलते हैं जेड सिक्स। अब देखो ट्राई करो Z six and Z seven. हमारे पास एक प्रॉपरली डिफाइंड, प्रॉपरली डिफाइंड सिचुएशन नहीं है ऑर्थो पैरा के लिए, लेकिन हमारे पास दो यूनिक पोजीशंस है, दोनों पे हमला करवा के देखते हैं, बिकॉज वही बेसिक फंड है ना। तो for example let me से ये वन है, ये टू पोजीशन है, इधर भी वन एंड टू आइडेंटिकल है। अगर मैं वन के ऊपर हमला करता हूं, करवाइए, तो जो कटायन हमारे पास बनेगा वो ये बनेगा। अगर मैं टू के ऊपर हमला करता हूं, करवाइए, जो कटायन हमारे पास है वो ये बनेगा। दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा है? अगर आपको लग रहा है कि ये तो गलत आंसर है, क्यों समझो, ये भी स्टेबल है ना, जब आप रेजोनेंस करवाओगे तो ये प्लस इधर जाएगा और तब इसका प्लस एम लग जाएगा ना। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो प्लस एम नाइट्रोजन का अभी भी लग रहा है, वैसे तो अभी भी लग रहा है, अगर आप ये ना भी करो तो अभी भी लग रहा है ना, देखो ऐसे दिख ही रहा है, यहां पे भी लग रहा है, वो भी सही बात है, लेकिन रेजोनेंस स्ट्रक्चर एक ही है ना, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, तो कौन जीतेगा, दो वाला या एक वाला? ऑब्वियस सी बात है आरडीएस में हमें स्टेबिलिटी से मतलब है, तो ये वाला जीत जाएगा। बस minus H plus at the end of the day gives us the final product as this. आ रहा है समझ नहीं आ रहा कैसे हुआ? डिराइव सिंपल है ना, ये बन जाएगा माइनर, हटाइए। यहाँ पे भी सेम चीज हो जाएगी, एग्जैक्ट सेम फंडा जो यहाँ पे हो रहा है यहाँ पे भी सेम फंडा यूज हो जाएगा, तो फाइनल प्रोडक्ट आपके पास ये बन जाएगा। लिख लीजिए पॉज करके, आगे चलते हैं।
Z eight. I hope आपको चीज़ें क्लियर हो रही है कि आप डायरेक्टली नहीं कर सकते हमेशा, इसलिए आपको बेसिक फंडे भी डिराइव करने आने चाहिए कि क्या हो रहा है, ठीक है। ओके, जेड सिक्स पे आइए, सॉरी जेड एट पे आइए। जेड एट में क्या हो रहा है, जीरो अल्फा टू अल्फा, तो डोमिनेटिंग तो ये है। इसके लिए कौन कौन सी पोजीशंस उपलब्ध है, ऑर्थो ये है, मेटा पैरा मेटा ऑर्थो, तो ये है। दोनों में से कौन जीतेगा, ऑब्वियस सी बात है पैरा जीत जाएगा, बिकॉज आपको बताया गया था क्राउडिंग रीजंस, और जब पैरा उपलब्ध है तो वहां पे क्यों ना जाए, तो हेंस जेड एट का आंसर ये बन जाएगा, सही है। जेड नाइन में आपसे पूछा गया है rate of electrophilic aromatic substitution क्या बनेगा, rate of electrophilic aromatic substitution क्या बनेगा, करेक्ट राइट। देखो ऊपर वाले मिथाइल को मैं व्हाइट से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ये इस वाले मिथाइल को मैं ग्रीन से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो ये पोजीशंस इलेक्ट्रॉन रिच हैं, सही है ना। इधर आपके पास ऊपर वाले के लिए ये वाली है ऑर्थो ऑर्थो पैरा, नीचे वाले के लिए ऑर्थो पैरा ऑर्थो। इधर आपके पास ऊपर वाले के लिए ये है, नीचे वाले के लिए ये है। ओह, ये तो आसान हो गया। आंख बंद करके सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा है, वो है बी, वो है बी। अब बिटवीन ए एंड सी कौन होना चाहिए, क्राउडिंग। अब कहीं पे भी लगाओ, प्रैक्टिकली चारों ही आइडेंटिकल हैं, कहीं पे भी लगाओ क्राउडिंग रहेगा मिथाइल का। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ लगाओ या यहाँ लगाओ, जो दोनों सेम है, क्राउडिंग नहीं है ना, तो वहां पे जल्दी घुस पाएगा हमारा इलेक्ट्रोफाइल। करेक्ट आंसर बन के आ जाएगा बी एस सी। समझ आ रहा है? ऐसी ऐसी चीज़ों में आपको बिल्कुल नहीं फंसना है, ठीक है। आगे चलें फिर नेक्स्ट पार्ट के ऊपर, नेक्स्ट के ऊपर ये आपके पास है। अच्छा, इससे पहले मैं आपको क्वेश्चन कराऊं एक, जो मैं फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, उसके बाद हम इस क्लेडन वाले स्क्रीनशॉट के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन लिखिए और इसको स्टार मार्क करना नोट्स में, इस प्रकार का क्वेश्चन आ सकता है। लिखो, ऐड करिए, क्वेश्चन लिखिए। जेड टेन नहीं होगा, ये जो भी होगा लिख लेना, ठीक है। लिखिए, which of the following groups are, which of the following groups are deactivating. Deactivating समझ रहा है ना, मतलब रिंग को डीएक्टिवेट कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बना रहे हैं, but still still ortho para directing. Question समझ आ गया ना? इनमें से कौन कौन से रिंग को डीएक्टिवेट कर रहा है but still ortho para directing है, S N A R etcetera के टाइम पे नहीं, ई ए एस के टाइम की बात हो रही है प्रॉपरली, तो वो भी लिख दिया। क्या क्या ग्रुप्स हैं? Fluorine, chlorine, bromine, iodine, C H double bond, C H two, N O, SO2H and PH, PH मतलब बेंजीन। देखो सबसे पहले आते हैं फ्लोरीन के ऊपर। फ्लोरीन डीएक्टिवेटिंग नहीं है, समझ आ रहा है, वो एक्टिवेटिंग है एंड स्टिल ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग, अंतर है बिकॉज वो प्लस एम माइनस आई है ना। बाकी इन सभी में, इन सभी में क्या हो रहा है, प्लस एम भी है, साथ में माइनस एम भी है, साथ में माइनस आई भी है। प्लस एम माइनस एम दिमाग में से कैंसिल करो, लेकिन माइनस आई नेट में बचेगा, तो डीएक्टिवेटिंग जरूर है लेकिन स्टिल ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग है बिकॉज ऑफ दिस। वही बताना टॉक्सिक रिलेशनशिप वाला एग्जांपल। तो ये सब के सब जो है वो डीएक्टिवेटिंग है, एक्सेट्रा लगा देता हूँ, but still are orthopara directing. आ गया मजा, सीखने को मिल रहा है ना सभी को, ठीक है, समझ आना चाहिए ढंग से, बिल्कुल एकदम इंपॉर्टेंट भयंकर पॉइंट। अच्छा नेक्स्ट आगे चलते हैं। ये आपके पास क्लेडन का स्क्रीनशॉट है, वैसे तो आपको सिंपल लगना चाहिए, उन्होंने बस ये दिखाया आपको कि कौन कौन से एक्टिवेटिंग है, ऑर्थोपैरा डायरेक्टिंग इफेक्ट है, ठीक है। इसमें बस मुझे ये दिखाना था ये वाली चीज़। देखो डीएक्टिवेटिंग है तो हमेशा मेटा पे जाएगा, ये तो हमें पता ही है, लेकिन डीएक्टिवेटिंग है तो भी ऑर्थोपैरा पे जा सकता है। कैसे, जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले दिखाया कि plus M minus M minus I अगर हो तो वहां पे आपके पास उस प्रकार से बन के आ जाता है, ठीक है। आगे चलते हैं फिर जेड इलेवन के ऊपर, करिए try. N O two H two S O four yes, ये आपके पास JEE Main 2021 का क्वेश्चन, ट्राई करिए। इसके मैं ऑप्शंस नहीं लेके आया हूँ, एज अ सब्जेक्टिव भी ट्राई करिए। डिस्कस करें फिर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे आपके पास एच टू एस ओ फोर है, एच प्लस देगा, रिएक्ट करेगा, तो प्लस तो यहाँ बनेगा ना, ये सभी को समझ आ रहा है। आप बोलोगे इधर क्यों नहीं बनाया हमने ऐसा। और एक और ऑप्शन हो सकता है कि अगर मैं इसको रीअरेंज करवा दूं तो ये, तो ये तो बिल्कुल गलत है, सभी को समझ आ रहा है ना क्यों, because minus M minus I लग रहा है, अनस्टेबल कर रहा है। अब देखो यहाँ पे माइनस आई जरूर लग रहा है, यहाँ पे माइनस आई जरूर लग रहा है, लेकिन इंडक्टिव के ऊपर कौन डोमिनेट करता है, हाइपर कॉन्जुगेशन। तो यहाँ पे मेरे भाई फोर अल्फा है, यहाँ पे दो अल्फा है, इसलिए ये major कार्बोकैटायन बनेगा। Please understand this very carefully, एक गलती मत करना। तो फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा after removing H plus etcetera, वो ये बनेगा। अच्छा क्वेश्चन तो इसलिए लेके आया, बाकी सारे से सिंपल सिंपल थे तो आज ज़्यादा वो नहीं है। आगे चलिए, ठीक है, इसको लिख लीजिए पहले, मैं थोड़ा पानी पी के आता हूँ, फिर कंटिन्यू करते हैं। पॉज।
ये आपके पास है क्वेश्चन नंबर Z12 2019 में इनका है, करिए ट्राई। आपसे बोला गया है the increasing rate of reactivity towards EAS क्या हो जाएगा। तो ये क्या दिखा रहा है, plus M minus M minus A. तो आज का लेक्चर देख के आपको समझ आ ही गया होगा अगर जीओसी आता है तो सब आता है। ठीक है, यहाँ पे क्या लग रहा है, माइनस एम माइनस ये है। अब देखो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच कौन सा है, टू है। अब between A and C we have A to be better because वहां पे एटलीस्ट प्लस एम तो है, तो two one three that is option number A is the correct answer, right. आगे चलते हैं जेड थर्टीन, लिखना, लिख लेना पॉज करके भाई क्या फर्जी बड़ा है। नेक्स्ट ई एस का रेट आपको कंपेयर करने का है, चार ऑप्शन। ऐसे क्वेश्चन तो मैं क्लासेस में भी नहीं करवाता हूँ यार, क्योंकि मुझे इतने आसान लगते हैं कि ये क्वेश्चन हम करवाते भी नहीं हैं। डिस्कस कर लें, देख सकते हो plus M minus M minus I, plus M minus I, plus H plus I, minus M minus I. तो बेस्ट कौन सा बन जाएगा, बी फिर सी। ए एंड डी में से अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे पास ए विल बी बेटर, पिछले पेज में बताया है क्यों, because at least plus M तो है ना, toxic relationship, but at least one thing is good. Next, ये आपके पास है आई आई टी JEE 2007 का क्वेश्चन Z14। क्या आप लोग सॉल्व करके इसका आंसर मुझे कमेंट्स में बताओगे? देखते हैं किस किस का सही होता है। आंसर लिख देना ए बी सी डी में से क्या होना चाहिए, ठीक है। कमेंट्स लिख दीजिए आंसर इसका। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। प्लीज मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना भाई, लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, बाय।